गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, जय श्री स्वामीनारायण। स्टूडेंट्स, हम Chapter 6 Algebraic Expressions कर रहे हैं, जिसमें हम Algebraic Expressions को किस तरह से मल्टीप्लिकेशन किया जाता है वो सीख रहे हैं। जिसमें हमने मोनोमाइल को मोनोमाइल से मल्टीपल किया था, देन मोनोमाइल को बाइनोमाइल से किस तरह से मल्टीपल किया जाता है वो सीखा था। आज हम बाइनोमाइल को बाइनोमाइल से किस तरह से मल्टीप्लिकेशन किया जाता है उसके सम सीखेंगे। तो अब हम करेंगे एक्सरसाइज 6D, जिसमें हमें दिए गए हैं multiplication of two binomials. Okay, exercise 6D जिसमें हम बाइनोमाइल को बाइनोमाइल से मल्टीपल करेंगे और उसका आंसर है वो फाइंड करेंगे। एक्सरसाइज 6B में हमने मोनोमाइल को मोनोमाइल से मल्टीपल किया था, देन 6C में हमने मोनोमाइल को बाइनोमाइल से मल्टीपल किया था। अब यहाँ पर जो है वो बाइनोमाइल को बाइनोमाइल से किस तरह से मल्टीपल करते हैं वो हम देखेंगे। ओके, तो अब हम करेंगे एक्सरसाइज 6D। इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है हमारा फाइव एक्स प्लस सेवन, उसको हमें मल्टीपल करना है थ्री एक्स प्लस फोर से। ओके, तो यहाँ पर जो डिजिट है उसको अब हम आंसर में इस तरह से करेंगे। First five x plus seven एक ब्रैकेट में है, उसको मल्टीपल करना है हमें थ्री एक्स प्लस फोर। ओके, जब इस तरह से दो बाइनोमाइल को आपको मल्टीपल करना है तब आपको एक बात याद रखनी है कि कोई भी एक ब्रैकेट है उसको ओपन कर देना है। आप इस ब्रैकेट को भी ओपन कर सकते हैं और इसको भी ओपन कर सकते हैं, दोनों में से किसी एक को ओपन कर दीजिए। तो हम फर्स्ट ब्रैकेट है उसको ओपन करेंगे, फाइव एक्स लिखेंगे, फर्स्ट ब्रैकेट में है तो फाइव एक्स, उसके साथ ये ब्रैकेट मल्टीप्लिकेशन में करेंगे, मल्टीपल करेंगे थ्री एक्स प्लस फोर। ओके, ये एक ब्रैकेट हमने ओपन किया, अब है प्लस सेवन, तो यहाँ पर हम करेंगे प्लस सेवन, उसको मल्टीपल करेंगे, ये ब्रैकेट वापस थ्री एक्स प्लस फोर, ये ब्रैकेट हमने ओपन किया, उसको मल्टीपल किया, दूसरा जो ब्रैकेट है वो फाइव एक्स से, दूसरा जो उसका डिजिट है प्लस सेवन वही वापस से लिखना है और वापस जो ये ब्रैकेट है उसको मल्टीपल करना है। अब हम इसका आंसर करेंगे। अब ये फाइव एक्स है वो इस दोनों को मल्टीपल करेगा, ब्रैकेट के अंदर जो भी डिजिट है। आप डायरेक्ट मल्टीप्लिकेशन कर सकते हो और अगर डायरेक्ट नहीं आते हैं तो एक ब्रैकेट के अंदर हम इसको कर सकते हैं इस तरह से कि फाइव एक्स इंटू थ्री एक्स, इसके साथ पहले मल्टीपल, फिर प्लस की साइन है तो प्लस की साइन, देन फाइव एक्स इंटू फोर।
अब ये हमारा फाइव एक्स इन दोनों के साथ मल्टीप्लिकेशन हो गया। अब यहाँ पर प्लस की साइन है तो प्लस की साइन में दूसरे ब्रैकेट में करेंगे सेवन इंटू थ्री एक्स, फिर प्लस की साइन सेवन इंटू फोर। ये सेवन है वो थ्री एक्स से भी मल्टीपल होगा एंड फोर से भी मल्टीपल होगा। अब इसका आंसर लिखते जाएँगे और ब्रैकेट को भी हम ओपन कर देंगे। न्यूमेरिकल के साथ न्यूमेरिकल है उसको मल्टीपल करेंगे तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, एक्स का यहाँ पर वन पावर, यहाँ पर भी एक्स का वन पावर, तो एक्स का टू पावर, ये इसका आंसर हुआ। अब इस प्लस की साइन है तो प्लस की साइन, फाइव फोर जा ट्वेंटी, एक्स यहाँ पर एक ही बार है तो एक्स, प्लस की साइन है तो प्लस की साइन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, एक्स है तो एक्स प्लस की साइन, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट। तो ये हो गया हमारा इसका आंसर। अब यहाँ पर जो लाइक टर्म है उसको हमें प्लस या माइनस करना होगा, तो ये दो लाइक टर्म्स है तो ट्वेंटी वन प्लस हमें ट्वेंटी करना होगा। Fifteen x square plus twenty one plus twenty तो फोर्टी वन एक्स आएगा प्लस ट्वेंटी एट। ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर वन का आंसर। तो इस तरह से आपको सोल्व करना है जो भी क्वेश्चन है वो, जो आपको बाइनोमाइल्स दिए गए हैं दोनों, उन दोनों बाइनोमाइल्स को में से कोई भी एक ब्रैकेट आप ओपन कर सकते हो। आप ये ब्रैकेट भी ओपन कर सकते हो और ये चाहो तो ये ब्रैकेट ओपन करो। कोई भी एक ब्रैकेट को ओपन करना है, उसके साथ जो दूसरा ब्रैकेट है उसको मल्टीपल में लेना है। ओके, now question number two है वो आपको होमवर्क में करना है। अब मैं करवा रही हूँ question number three. Question number three में हमारा डिजिट है एक्स माइनस सिक्स एक ब्रैकेट में, दूसरे ब्रैकेट में है four x plus nine. Okay, तो यहाँ पर जो है मैं ये सेकंड ब्रैकेट है उसको ओपन कर रही हूँ। तो पहले हम लिखेंगे x minus six into four x plus nine. अब मैं इस ब्रैकेट को ओपन कर रही हूँ, इसको ऐसे ही रखूँगी। तो पहले मैं लिखूँगी four x, okay, then multiple x minus six, फिर प्लस की साइन है तो प्लस नाइन, उसको मल्टीपल करेंगे एक्स माइनस सिक्स। आप दोनों में से जो ब्रैकेट चाहो वो ओपन कर सकते हो। ओके, अब यहाँ पर आप डायरेक्ट मल्टीपल करना चाहो तो डायरेक्ट भी मल्टीपल कर सकते हो। पहले इसके साथ ये मल्टीपल करें तो फोर, यहाँ पर कुछ नहीं है तो वन है तो फोर वन जा फोर, देन एक्स का, एक्स का वन पावर, एक्स का वन पावर तो एक्स का टू पावर। इस तरह से आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं। देन नेक्स्ट माइनस की साइन है तो माइनस की साइन, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर एक्स, ये हमारा इसका मल्टीपल हो गया। आप ऐसे डायरेक्ट भी मल्टीपल कर सकते हो, ये इजी रहेगा direct multiplication. Okay, then plus की साइन है तो प्लस की साइन, नाइन इंटू एक्स तो नाइन एक्स। अब यहाँ पर माइनस की साइन है, बाहर प्लस की साइन है तो हमारी होगी माइनस की साइन। माइनस प्लस क्या होता है, माइनस। नाइन सिक्स फिफ्टी फोर। तो इस तरह से आप डायरेक्ट मल्टीप्लिकेशन करोगे तो इजी रहेगा। तो इसका जो हमारा मल्टीप्लिकेशन का आंसर है वो ये है। आपको एक बात याद रखनी है कि ब्रैकेट के बाहर जो डिजिट है वो ब्रैकेट के अंदर के दोनों डिजिट को मल्टीपल करेगा, देन बीच में जो साइन है वो वैसे की वैसे ही रहेगी। हाँ, अगर बाहर यहाँ पर माइनस की साइन है तो माइनस माइनस यहाँ पर प्लस हो सकते हैं। ओके, और यहाँ पर मैंने प्लस वाला ये जो था ब्रैकेट वो ओपन किया, क्योंकि अगर हम माइनस वाला ओपन करते तो यहाँ पर फिर साइन में आपको दिक्कत होती, बाहर अगर माइनस की साइन होती तो अंदर के डिजिट की साइन चेंज होती, इसलिए बेटर है कि हम प्लस वाला जो ब्रैकेट है उसको ही ओपन करें। अब यहाँ पर ये दोनों लाइक टर्म्स हैं तो इसको हम प्लस माइनस करेंगे, बाकी के डिजिट ऐसे ही लिख देंगे। Four x square minus twenty four है एंड प्लस नाइन है, एक माइनस में है एक प्लस में है, तो प्लस माइनस होगा हमारा माइनस। ओके, तो ट्वेंटी फोर में से अगर आप नाइन है वो माइनस करोगे तो आपको आंसर मिलेगा फिफ्टीन, और साइन ग्रेटर डिजिट की आएगी माइनस की fifteen x minus fifty four. तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर। तो इस तरह से आप डायरेक्ट मल्टीप्लिकेशन करके भी इसको इजी वे से कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने पहला जो सम करवाया उसमें आपको मल्टीपल करके बताया और यहाँ पर मैंने डायरेक्ट उसका आंसर किया है। ओके ना क्वेश्चन नंबर फोर में हमारे पास डिजिट है five y minus one, three y minus eight. यहाँ पर दोनों ब्रैकेट है वो माइनस वाले ही है, तो आप कोई भी ब्रैकेट ओपन कर सकते हो। मैं फर्स्ट ब्रैकेट ओपन करूंगी तो five y minus one into three y minus eight. अब ये ब्रैकेट ओपन करूंगी तो फाइव वाई उसको मल्टीपल किया थ्री वाई माइनस एट से। ओके, फिर माइनस वन है तो माइनस वन उसको मल्टीपल किया वापस थ्री वाई माइनस एट से। अब इसका मल्टीपल करके आंसर लिखेंगे तो five into three, five into three हमारा होगा फिफ्टीन। ओके, जो नंबर है उसके साथ नंबर को मल्टीपल करेंगे, five into three fifteen, y का वन पावर, वाई का वन पावर तो वाई का टू पावर, देन माइनस है तो माइनस की साइन, फाइव एट जा फोर्टी, पीछे लगेगा y, यहाँ पर minus one into three y, तो माइनस थ्री वाई आएगा, वन से मल्टीपल करेंगे तो। नेक्स्ट स्टेप जो हमारा है वो minus eight into minus one, दोनों माइनस माइनस है तो ये हो जाएगा प्लस, मल्टीप्लिकेशन में अगर दोनों नेगेटिव है तो प्लस हो जाएगा, एट वन जा एट। ओके, अब यहाँ पर ये जो हमारे दो लाइक टर्म्स है उसको हम प्लस माइनस करेंगे, बाकी के डिजिट को ऐसे ही लिखेंगे। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर है वो आएगा फिफ्टीन वाई का स्क्वेयर, ये दोनों माइनस माइनस है तो माइनस माइनस दोनों प्लस होंगे, तो minus forty plus minus three, तो forty three y plus eight. तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर। अब क्वेश्चन फाइव, सिक्स एंड सेवन है वो आपको करने हैं, सेम है जैसे ही है। जो क्वेश्चन नंबर फाइव है वो क्वेश्चन नंबर वन जैसा है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है वो भी ऐसा ही है, एंड क्वेश्चन नंबर सेवन जो मैंने अभी करवाया क्वेश्चन नंबर फोर उसके जैसा ही। अब मैं करवाऊंगी आपको question number eight, zero point eight x minus zero point five y, एक ब्रैकेट में है, दूसरे ब्रैकेट में हमें उसको मल्टीपल करना है one point five x minus three y. Okay, तो अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर एट। यहाँ पर आप देखोगे कि दोनों ब्रैकेट में माइनस की साइन है, तो आप दोनों में से कोई भी ब्रैकेट ओपन कर सकते हो। हम फर्स्ट ब्रैकेट ओपन करेंगे जीरो पॉइंट एट एक्स, उसके साथ मल्टीपल करेंगे ये दूसरा bracket one point five x minus three y. Okay, अब minus zero point five y bracket में जो है माइनस जीरो पॉइंट फाइव है वो लेंगे, उसके साथ वापस मल्टीपल करेंगे ये दूसरा bracket one point five x minus three y. Okay, अब हम मल्टीपल करेंगे, आप चाहो तो डायरेक्ट कर सकते हो और अगर डायरेक्ट करना ना चाहो तो इस तरह से ब्रैकेट के अंदर कर सकते हो। जीरो पॉइंट एट एक्स के साथ multiple one point five x, then minus की साइन, दूसरे ब्रैकेट में जीरो पॉइंट एट एक्स उसके साथ मल्टीपल थ्री वाई, इसके साथ ये किया यहाँ पर मल्टीपल और इसके साथ उसके बाद ये किया। अब दूसरा ब्रैकेट माइनस की साइन बाहर zero point five y into one point five x, एक ब्रैकेट में माइनस की साइन, फिर यहाँ पर आएगा zero point five y into three y. Okay, ये ब्रैकेट भी हमारा कंप्लीट। अब हम मल्टीप्लिकेशन करते जाएंगे। यहाँ पर आपको फिफ्टीन का टेबल बोलना है एट तक। फिफ्टीन एट जा होता है हमारा वन हंड्रेड ट्वेंटी, तो वन हंड्रेड ट्वेंटी हमने लिखा।
ओके, फिफ्टीन एट जा वन हंड्रेड ट्वेंटी। अब उसके यहाँ पर एक डिजिट बाद पॉइंट है, यहाँ पर भी एक डिजिट बाद पॉइंट है, तो यहाँ पर आंसर में एक और दो डिजिट बाद यहाँ पर हम करेंगे पॉइंट। एक्स का वन पावर, एक्स का वन पावर, तो एक्स का होगा हमारा टू पावर। तो इसका जो आंसर है वो हमें ये मिलेगा। ओके, now यहाँ पर बाहर माइनस की साइन है तो माइनस की साइन कर देंगे। एट थ्री जा हमारा होता है ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर लिख दिया हमने। यहाँ पर एक पीछे से एक डिजिट बाद पॉइंट है, यहाँ पर नहीं है तो एक डिजिट बाद हम पॉइंट करेंगे तो यहाँ पर आएगा हमारा पॉइंट एक्स इंटू वाई, तो X Y. Next step minus की साइन है तो माइनस की साइन करेंगे। फिफ्टीन फाइव जा करेंगे, फिफ्टीन फाइव जा होता है हमारा सेवेंटी फाइव। ओके, तो यहाँ पर हम करेंगे सेवेंटी फाइव, एक डिजिट बाद पॉइंट, एक डिजिट बाद पॉइंट, एक और दो, तो एक और दो डिजिट बाद यहाँ पर हमें करना है पॉइंट, तो आगे लगाना पड़ेगा जीरो। एक्स इंटू वाई, तो एक्स वाई। अब यहाँ पर माइनस की साइन है तो ये माइनस माइनस हो जाएगा आपका प्लस, क्या हो जाएगा माइनस माइनस प्लस, तो ये आएगा हमारा प्लस में थ्री फाइव जा फिफ्टीन, और एक डिजिट, एक डिजिट बाद पॉइंट, तो यहाँ पर करना है पॉइंट। वाई का वन पावर, वाई का वन पावर, मतलब कि होता है वाई का टू पावर। ओके, तो ये हो गया हमारा। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये दोनों लाइक टर्म्स हैं, तो इन दोनों लाइक टर्म्स को हम प्लस करेंगे, बाकी का आंसर ऐसे लिख देंगे one point twenty x square. Twenty की जगह आप वन पॉइंट टू भी लिख सकते हो, पीछे ये जीरो है तो करने की जरूरत नहीं है। एज you like one point twenty लिखो या वन पॉइंट टू लिखो। यहाँ पर इसको हमें प्लस करना है तो पॉइंट के आगे के जो है यहाँ पर फोर के पीछे डिजिट नहीं है तो जीरो प्लस फाइव तो फाइव आएगा, फिर सेवन प्लस फोर तो इलेवन होगा, डेसिमल है तो डेसिमल वन यहाँ पर कैरी होगी, two plus one three, minus की साइन है तो माइनस ही रहेगा, दोनों माइनस माइनस इसलिए प्लस होंगे, और एक्स वाई जो वेरिएबल है वो हमारे ऐसे ही पीछे हम लिख देंगे। आप इसको चाहो तो रफ पेज पर ऐड कर सकते हो। Then plus one point five y square. तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर एट का आंसर। तो इस तरह से जो है आप सॉल्यूशन कर सकते हो। डेसिमल है वो कहाँ पर लिखा जाएगा ये आपको केयरफुली लिखना होगा। जब भी आप डेसिमल के मल्टीप्लिकेशन कर रहे हो तब फिर आंसर के बाद आप डेसिमल कहाँ पर पुट करते हो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है। ओके, तो आपको ये बात याद रखनी है कि डेसिमल कहाँ पर आएगा।
अब हम करेंगे question number nine. Question number nine में हमारा डिजिट है one upon five x plus two y और उसके साथ हमें मल्टीपल करना है two upon three x minus y. Okay, तो यहाँ पर हम ये प्लस वाला ब्रैकेट है उसको ही ओपन करेंगे। फर्स्ट हम लिखेंगे one upon five x plus two y, उसको मल्टीपल करना है two upon three x minus y. Okay, अब ये ब्रैकेट हम ओपन करेंगे वन अपॉन फाइव एक्स, उसके साथ मल्टीपल में हम ये ब्रैकेट लिखेंगे two upon three x minus y, then plus की साइन, उसके बाद टू वाई लिखेंगे, उसको वापस मल्टीपल करेंगे यही bracket two upon three x minus y. अब वन अपॉन फाइव एक्स है वो इन दोनों के साथ मल्टीपल होगा, तो अब मल्टीपल करेंगे हम इसको नेक्स्ट स्टेप में बड़े ब्रैकेट में लिखेंगे one upon five x into two upon three x. Okay, next bracket में हम लिखेंगे, बाहर माइनस की साइन कर देंगे, नेक्स्ट ब्रैकेट में लिखेंगे one upon five x into y. ये वन अपॉन फाइव एक्स से दोनों के साथ मल्टीपल हो गया। अब दूसरे ब्रैकेट में यहाँ पर प्लस की साइन है वो बाहर कर देंगे। अब टू वाई है वो दोनों को मल्टीपल करेगा, two y into two upon three x, यहाँ पर बाहर माइनस की साइन, ब्रैकेट के अंदर टू वाई इंटू वाई, यहाँ पर टू वाई है उसको दोनों के साथ हमने मल्टीपल कर दिया। अब हम इसका आंसर करेंगे। अगर कोई भी डिजिट कट हो रहा है तो हमें कट करना है, और अगर नहीं होता है तो हम मल्टीप्लिकेशन कर देंगे। यहाँ पर एक भी डिजिट कट नहीं है तो न्यूमेरिकल है, टू वन जा टू, न्यूमरेटर को न्यूमरेटर के साथ मल्टीपल करेंगे, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर के साथ। फाइव थ्री जा फिफ्टीन, एक्स का वन पावर, एक्स का वन पावर, तो यहाँ पर होगा एक्स का टू पावर। ओके, यहाँ पर माइनस की साइन है तो माइनस की साइन आएगी, यहाँ पर एक भी नंबर नहीं है तो डायरेक्ट यही नंबर लिखेंगे one upon five x into y, तो x y. Okay, then plus करना है, यहाँ पर प्लस की sign, two y into two upon three, यहाँ पर अपॉन में कुछ नहीं होता है तो वन तो होता है, तो न्यूमरेटर के साथ अगर हम न्यूमरेटर मल्टीपल करेंगे तो टू टू जा फोर, नीचे आएगा थ्री वन जा three x and y. Okay, अब यहाँ पर जो है माइनस की साइन है तो माइनस की साइन, टू ऐसे ही रहेगा, y का वन पावर, y का वन पावर, तो y का टू पावर, तो ये हो गया। अब हमारे लाइक टर्म्स ये दो हैं, इसको हमें ऐड करना है। कभी भी फ्रैक्शन को हमें ऐड करना है तो उसका डिनोमिनेटर हमें सेम चाहिए। तो यहाँ पर एडिशन जैसे हम करते थे मोनोमाइल बाइनोमाइल का, उसी तरह से इसका एडिशन करेंगे। तो यहाँ पर two upon fifteen x square bracket के अंदर हम यहाँ पर लिख देंगे, यहाँ पर वन अपॉन फाइव है एंड फोर अपॉन थ्री है, तो उसको ब्रैकेट के अंदर लिख देंगे हम, प्लस ब्रैकेट के अंदर minus one upon five plus four upon three, जो वेरिएबल है उसको हमने बाहर लिख दिया दोनों के, minus two y square. Okay, अब यहाँ पर हमें डिनोमिनेटर सेम करना पड़ेगा, तो डिनोमिनेटर में हम यहाँ पर इसका एलसीएम लेंगे तो होगा फिफ्टीन, तो यहाँ पर हम डिनोमिनेटर में करेंगे फिफ्टीन, इसको ऐसे ही लिख देंगे two upon fifteen x square plus bracket के अंदर ही लिखेंगे, अपॉन में हमने लिख दिया फिफ्टीन। और फाइव को अगर हम थ्री से मल्टीपल करते हैं तो फिफ्टीन मिलता है, तो ऊपर न्यूमरेटर को भी थ्री से मल्टीपल करेंगे तो थ्री वन जा थ्री, प्लस की साइन है तो प्लस की साइन, थ्री को हम फाइव से मल्टीपल करते हैं, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तो फोर को भी हमें फाइव से मल्टीपल करने पड़ेगा, फोर फाइव जा ट्वेंटी। तो इस तरह से हम डायरेक्ट कर देंगे x and y minus two y का टू पावर। अब प्लस ट्वेंटी है माइनस थ्री है, तो प्लस माइनस होंगे हमारे माइनस ट्वेंटी में से थ्री जाएँगे तो होगा सेवनटीन एंड साइन आएगी प्लस की। तो अब हमारा जो इसका आंसर है वो ये होगा two upon fifteen x square plus seventeen होगा इसमें से, ट्वेंटी में से माइनस थ्री होगा अपॉन में fifteen x y minus two y का टू पावर। तो ये जो है वो हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर। यहाँ पर आपको एक बात ये याद रखनी है कि कभी भी इस तरह से फ्रैक्शन में एडिशन आता है तो आपको एलसीएम लेकर यहाँ पर उसका डिनोमिनेटर सेम करके उसके बाद ही आप उसको एड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हो, डायरेक्ट हमें नहीं करना है। अभी तक जो हमें डिजिट मिल रहे थे वो फ्रैक्शन में नहीं थे, वो डेसिमल में थे या तो सिंपल न्यूमरेटर में थे, तो हम उसको डायरेक्ट एड या सब्ट्रैक्ट कर सकते थे लाइक टर्म्स को। बट यहाँ पर जो हमें लाइक टर्म्स मिली है वो हमें फ्रैक्शन में मिली है, तो फ्रैक्शन में एड या सब्ट्रैक्ट करना है तो हमें उसका डिनोमिनेटर सेम करना होगा एलसीएम लेकर। ओके, तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन कंप्लीट। अब हम करेंगे question number ten. Question number ten हमारा है two upon five x minus one upon two y, उसको हमें मल्टीपल करना है ten x minus eight y. Okay, तो यहाँ पर आप चाहो तो इस ब्रैकेट को भी ओपन कर सकते हो और अगर इसको ओपन करना चाहो तो इसको भी ओपन कर सकते हो, एज you like, आप जिसको भी ओपन करना चाहो। हम फर्स्ट ब्रैकेट को ओपन कर रहे हैं यहाँ पर, पहले हम लिखेंगे two upon x minus one upon two y, उसको इंटू करना है हमें ten x minus eight y. अब इस ब्रैकेट को अगर हम ओपन करते हैं तो यहाँ पर लिखेंगे टू अपॉन फाइव एक्स, उसको मल्टीपल करना है ये ten x minus eight y, minus की साइन है वन अपॉन टू वाई, उसको मल्टीपल करना है ten x minus eight y. Okay, अब यहाँ पर आप चाहो तो डायरेक्ट मल्टीपल कर सकते हो और अगर डायरेक्ट करना ना चाहो तो स्टेप वाइज कर सकते हो। एक ब्रैकेट में हम इसके साथ ये लिखेंगे मल्टीपल में two upon five x into ten x. अब यहाँ पर माइनस की साइन है तो माइनस की साइन, दूसरे ब्रैकेट में two upon five x into eight y. तो यहाँ पर टू अपॉन फाइव एक्स से दोनों के साथ हमने मल्टीपल कर दिया। अब माइनस की साइन दूसरे ब्रैकेट में one upon two y into ten x, इसको इसके साथ मल्टीपल किया, बाहर माइनस की साइन, वापस वन अपॉन टू वाई, उसको इंटू करना है हमें एट वाई। ओके, तो इस तरह से हमने दोनों को मल्टीपल कर दिया। अब आंसर करेंगे। अब यहाँ पर टेन के अपॉन में कुछ नहीं है तो वन तो होता ही है, तो अगर आपको लिखना है तो सबके अपॉन में इस तरह से वन लिख सकते हैं आप, लिखना हो तो। ओके, तो आपको कट करने में आसानी रहे। यहाँ पर ये डिनोमिनेटर में है, ये न्यूमरेटर में, तो ये कट होंगे फाइव वन जा फाइव एंड फाइव टू जा टेन। अब डिनोमिनेटर में वन है तो वो लिखने की जरूरत नहीं है, वन वन जा वन। ऊपर न्यूमरेटर है उसको हम मल्टीपल करेंगे तो टू टू जा फोर, एक्स का वन पावर, एक्स का वन पावर, तो एक्स का टू पावर। ये हमारा यहाँ पर आंसर आया। अब नेक्स्ट यहाँ पर माइनस की साइन है तो हम माइनस की साइन करेंगे। अब यहाँ पर ये किसी के भी साथ कट नहीं हो रहा है तो ऊपर न्यूमरेटर को न्यूमरेटर के साथ मल्टीपल कर देंगे। एट टू जा सिक्सटीन, नीचे रहेगा फाइव वन जा फाइव, एक्स इंटू वाई, तो एक्स एंड वाई आएगा हमारा। माइनस की साइन है तो माइनस की साइन। यहाँ पर ये टू एंड टेन कट होंगे तो टू वन जा टू एंड टू फाइव जा टेन। नीचे डिनोमिनेटर में वन है तो वो लिखने की जरूरत नहीं है। फाइव वन जा होगा हमारा फाइव, एक्स इंटू वाई तो एक्स वाई। ओके, अब माइनस माइनस होगा हमारा प्लस। ये ब्रैकेट के बाहर माइनस की साइन है, हम ब्रैकेट ओपन करें तो माइनस माइनस प्लस। यहाँ पर ये टू है वो एट के साथ कट होगा, टू वन जा टू, टू फोर जा एट। यहाँ पर वन है तो वन वन जा वन, डिनोमिनेटर में लिखने की जरूरत नहीं है। फोर वन जा फोर लिखेंगे हम, वाई का वन पावर, वाई का वन पावर तो वाई का टू पावर। ओके, तो यहाँ तक अब हमने किया। अब ये हमारे दोनों लाइक टर्म्स है तो लाइक टर्म्स को अब हमें ऐड करना है।
तो यहाँ पर आप देखोगे कि जो बीच में दो आती है वही लाइक टर्म्स आती है, जो पहली एंड उसके बाद की टर्म्स है वो लाइक टर्म्स नहीं होती। तो इन दोनों को हमें प्लस करना है। तो ये फ्रैक्शन में है, ये फ्रैक्शन में नहीं है, तो इसके अपन में हम वन लिखेंगे तो ये भी हो गया फ्रैक्शन में। तो अब हमें इसको ऐड करना है, तो फोर एक्स का स्क्वायर प्लस ब्रैकेट के अंदर हम लिख देंगे माइनस सिक्सटीन अपॉन फाइव। यहाँ पर बाहर प्लस किया तो ये माइनस अंदर चला जाएगा ब्रैकेट में, ये भी वैसे ही रहेगा minus five upon one. Okay, और ये जो है वेरिएबल उसको हमने बाहर लिख दिया, दोनों का कॉमन है तो x y plus four y square. अब यहाँ पर हमें इसको ऐड करना है तो इसका डिनोमिनेटर सेम चाहिए, तो यहाँ पर फाइव है और यहाँ पर वन है, तो यहाँ पर भी हमें फाइव चाहिए, तो इसको हम अगर फाइव से मल्टीपल करेंगे तो यहाँ पर हमें फाइव मिल जाएगा। तो ऊपर न्यूमरेटर को भी हम फाइव से ही मल्टीपल करेंगे तो हमें आंसर मिलेगा माइनस सिक्सटीन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, और यहाँ पर डिनोमिनेटर फाइव हो गया x y plus four y square. अब माइनस सिक्सटीन है और माइनस ट्वेंटी फाइव है, इन दोनों को अगर हम प्लस करेंगे तो माइनस माइनस प्लस होंगे तो यहाँ पर हमारा आंसर होगा फोर एक्स स्क्वायर प्लस, इसको अभी हम ब्रैकेट में लिखेंगे six plus five eleven, one plus one two plus two four, minus forty one upon five x y plus four y square. अब हम ब्रैकेट ओपन करेंगे तो यहाँ प्लस है यहाँ माइनस है, तो प्लस माइनस माइनस होगा, तो four x square minus forty one upon five x y plus four y square. तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर। आपको यहाँ पर एक बात याद रखनी है, माइनस माइनस की जो साइन होती है उसमें आपको केयरफुली रहना है कि माइनस माइनस यहाँ पर आपको प्लस करना है, then जब ब्रैकेट ओपन करते हो तब भी यहाँ पर प्लस माइनस माइनस की साइन आएगी। आपकी ऐसे सम में गलती साइन में ही होगी, प्लस की साइन में माइनस आप कर दोगे, माइनस की साइन हो, होती होगी वहां पर प्लस की साइन कर दो। तो यहाँ पर आपको केयरफुली करना है, जब माइनस की साइन और प्लस की साइन हो तो दोनों में से किसकी साइन आएगी। ओके, तो यहाँ पर जब हम ब्रैकेट ओपन करेंगे तो माइनस प्लस की साइन अगर ऐसे साथ में होती है तो माइनस की साइन ही रहती है। ओके, अब question number eleven, twelve and thirteen आपको होमवर्क में कर रहे हैं, करने हैं। मैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन एंड फिफ्टीन करवा रही हूँ, उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन भी आपको होमवर्क में करना है और मैं करवाऊंगी क्वेश्चन नंबर उसके बाद सेवनटीन। ओके, तो आप होमवर्क लिख लेना जो भी दिया है वो। अभी हम करेंगे question number fourteen, eleven, twelve and thirteen आप होमवर्क में करेंगे। नाउ क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, जिसमें हमें मल्टीपल करना है two x square minus five y square को X square plus three y square से। ओके, तो अब हम इसका आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का। अब यहाँ पर आप देखोगे तो एक ब्रैकेट है वो माइनस वाला है, एक ब्रैकेट है वो प्लस वाला है। तो हम प्लस वाला ब्रैकेट है उसको ओपन करेंगे। आप दोनों में से जो भी चाहो वो कर सकते हो। Two x square minus five y square into x square plus three y square. Okay, हम इसको ओपन करेंगे तो पहले लिखेंगे एक्स स्क्वायर, उसके साथ मल्टीपल करेंगे ये वाला bracket two x square plus five y square. अब यहाँ पर प्लस है तो प्लस थ्री वाई स्क्वायर, उसके साथ वापस यही ब्रैकेट मल्टीपल करेंगे two x square minus five y का स्क्वायर। अब हम मल्टीपल करेंगे यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर एक्स स्क्वायर को मल्टीपल करेंगे टू एक्स स्क्वायर के साथ, माइनस की साइन बाहर, वापस एक्स स्क्वायर को मल्टीपल करेंगे फाइव वाई स्क्वायर के साथ, एक ब्रैकेट कंप्लीट। इसका हमने मल्टीप्लिकेशन यहाँ पर कर लिया। अब नेक्स्ट स्टेप प्लस है तो प्लस दूसरे ब्रैकेट में थ्री वाई स्क्वायर को मल्टीपल करेंगे पहले इससे टू एक्स स्क्वायर से, ब्रैकेट कंप्लीट, माइनस की साइन, वापस थ्री वाई का स्क्वायर उसको मल्टीपल करना है फाइव वाई स्क्वायर से। ओके, तो इस तरह से हमने स्टेप लिख लिया। अब मल्टीपल करके उसके आंसर लिखते जाएँगे। पहले इसको मल्टीपल करेंगे तो टू, यहाँ पर कोई भी डिजिट नहीं है तो टू का टू आएगा, एक्स का टू पावर, एक्स का टू पावर, तो एक्स का फोर पावर होगा हमारा। माइनस की साइन है तो माइनस की साइन आएगी। Then यहाँ पर फाइव वन जा फाइव होगा, कुछ भी नहीं है तो एक्स का टू पावर एंड वाई का टू पावर, तो इसका आंसर ये रहा और इसका आंसर ये रहा। अब यहाँ पर प्लस की साइन है तो प्लस की साइन करेंगे, यहाँ पर नंबर है तो नंबर को मल्टीपल करेंगे, थ्री टू जा सिक्स। ओके, एक्स का स्क्वायर then Y का स्क्वायर, माइनस की साइन है तो यहाँ पर माइनस की साइन करेंगे, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, वाई का टू पावर, वाई का टू पावर, तो वाई का होगा हमारा फोर पावर। ओके, अब यहाँ पर आप देखोगे तो ये दोनों लाइक टर्म्स है जो हमारे बीच की है वो, ये दोनों ऐसे ही है, तो अब हम यहाँ पर इसको ऐसे लिख देंगे टू एक्स का four power. Okay, two x का फोर पावर लिखा, यहाँ पर सिक्स है वो प्लस है और फाइव है वो माइनस है, तो सिक्स प्लस माइनस माइनस होगा तो सिक्स में से फाइव निकालेंगे तो आएगा वन, तो वन है वो प्लस में है, ग्रेटर डिजिट की साइन आएगी तो यहाँ पर प्लस आएगा क्योंकि ग्रेटर डिजिट हमारा प्लस में है सिक्स, तो plus one x square y square minus fifteen y का फोर पावर। अब यहाँ पर वन करने की जरूरत नहीं, तो आप इसको डायरेक्ट इस तरह से लिख सकते हो टू एक्स का four power plus x square y square minus fifteen y का फोर पावर। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आंसर। अब हम करेंगे question number fifteen. Question number fifteen में हमारे पास डिजिट है x का क्यूब माइनस वाई का क्यूब, उसको हमें मल्टीपल करना है x का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर। तो यहाँ पर हम मल्टीपल करेंगे x का क्यूब माइनस वाई का क्यूब, उसको मल्टीपल करना है x square plus y square. यहाँ पर भी एक ब्रैकेट माइनस में है, एक ब्रैकेट प्लस में है, तो जो हम प्लस वाला ब्रैकेट है उसको ओपन करेंगे। आप जिसको चाहो उसको ओपन कर सकते हो, माइनस वाला ब्रैकेट भी ओपन कर सकते हो एज you like. मैं प्लस वाला ब्रैकेट ओपन कर रही हूँ, एक्स का स्क्वायर ब्रैकेट में यही लिखेंगे जो फर्स्ट ब्रैकेट है वो, फिर प्लस वाई का स्क्वायर एक्स का थ्री पावर then minus Y का थ्री पावर। यहाँ पर अगर आप चाहो तो डायरेक्ट मल्टीप्लिकेशन कर सकते हो, डिजिट नहीं है तो एक्स का टू पावर उसको मल्टीपल करेंगे एक्स का थ्री पावर, तो इसको इसके साथ मल्टीपल करेंगे तो एक्स का फाइव पावर आएगा, three plus two five. X का टू पावर then Y का थ्री माइनस की साइन है तो पहले माइनस की साइन कर देते हैं, then इसको मल्टीपल करेंगे तो एक्स का टू पावर वाई का थ्री पावर। ओके, मैंने डायरेक्ट मल्टीप्लिकेशन कर दिया, तो आप इस तरह से डायरेक्ट भी कर सकते हो। Then plus की साइन है तो प्लस की साइन, एक्स का थ्री पावर then Y का two power. Okay, then minus की साइन है तो माइनस की साइन, वाई का टू पावर वाई का थ्री पावर, तो वाई का होगा two plus three five power. अब यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर एक भी लाइक टर्म्स नहीं है, ये भी लाइक टर्म्स नहीं है। यहाँ पर एक्स का टू पावर है, यहाँ पर एक्स का थ्री पावर, यहाँ पर वाई का थ्री पावर है, यहाँ पर वाई का टू पावर, तो यहाँ पर एक भी लाइक टर्म्स नहीं है, तो इसमें प्लस या माइनस नहीं कर सकते हैं, यही का यही जो है वो हमारा आंसर रहेगा। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का आंसर। ओके, अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है वो आपको होमवर्क में करना है, हम करवाएंगे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन हमारा है एक्स का four power plus one upon x का फोर पावर, उसको मल्टीपल करना है x plus one upon x. Okay, तो अब हम इसका आंसर करेंगे। इसमें दोनों ब्रैकेट है वो प्लस में है, तो आप किसी भी ब्रैकेट को ओपन कर सकते हैं। एक्स का four power plus one upon x का फोर पावर, उसको इंटू करना है x plus one upon x. तो हम फर्स्ट ब्रैकेट को ही ओपन कर रहे हैं क्योंकि दोनों प्लस में है, तो आप किसी को भी ओपन कर सकते हैं। एक्स का फोर पावर उसको मल्टीपल करना है हमें x plus one upon x, फिर प्लस की साइन है तो प्लस वन अपॉन एक्स का फोर पावर, उसको वापस मल्टीपल करेंगे x plus one upon x. अब हम इसको मल्टीपल करेंगे ब्रैकेट के अंदर, ये हमने किया ब्रैकेट, ओके, एक ब्रैकेट में x का फोर पावर इंटू एक्स करेंगे, फिर प्लस की साइन दूसरे ब्रैकेट में x का four power into one upon x करेंगे, फिर ये ब्रैकेट कंप्लीट, फिर प्लस वन अपॉन एक्स का फोर पावर, इसको मल्टीपल करना है हमें x, दूस-, दूसरे ब्रैकेट में यहाँ पर प्लस की साइन करके वन अपॉन एक्स का फोर पावर, उसको इंटू करना है वन अपॉन एक्स। अब यहाँ पर आपको एक बात याद रखनी होगी कि यहाँ पर आप इसको मल्टीपल करोगे तो इसका आंसर आएगा हमारा x का फाइव पावर, x का फोर पावर, x का वन पावर, तो इसका आंसर है x का फाइव पावर। बट यहाँ पर जो है x का फोर पावर मतलब कि ऊपर x four times होंगे, नीचे x वन टाइम है, तो एक x इसमें से कट हो जाएगा। जब अपॉन में x होता है तो इसमें से हम माइनस करते हैं, जैसे ही मैंने यहाँ पर प्लस किया four power plus one power तो x का फाइव पावर, जब अपॉन में x है मल्टीप्लिकेशन में तो इसमें से माइनस होगा, तो x का फोर पावर उसमें से x का वन पावर माइनस होगा, तो हमारा यहाँ पर आएगा x का थ्री पावर और यहाँ पर वन है तो इसको मल्टीपल करेंगे तो वही का वही डिजिट आएगा, तो x का थ्री पावर। यहाँ पर आपको केयरफुली करना है, तो इसका आंसर जो है वो आएगा x का थ्री पावर, जबकि इसका आंसर है वो आएगा x का five power, four plus one five power. Okay, अब नेक्स्ट यहाँ पर प्लस की साइन है तो प्लस, यहाँ पर x का फोर पावर है, यहाँ पर x का वन पावर, तो यहाँ पर फोर में से ये वन माइनस कर देंगे तो यहाँ पर आएगा x का थ्री पावर, तो वन अपॉन एक्स का three power. Okay, then plus की साइन है तो प्लस की साइन हम करेंगे। यहाँ पर x का फोर पावर है और यहाँ पर x का वन पावर है, तो फोर प्लस वन दोनों डिनोमिनेटर में है तो प्लस होंगे, तो यहाँ पर होगा वन अपॉन एक्स का फाइव पावर। ओके, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आंसर। अगर आपको ये समझ में नहीं आता है तो मैं एक बार फिर से ये समझा देती हूँ। ये स्टेप तो इजी है, फोर प्लस वन तो फाइव आ गया। अब इस स्टेप को हमने कैसे किया है, यहाँ पर इसके अपॉन में कुछ नहीं है तो हम वन कर सकते हैं। मैं नीचे समझा देती हूँ, यहाँ पर इसके नीचे तो x है वो फोर टाइम्स है तो हमने x four times किया, x का फोर पावर मतलब x four times, उसको मल्टीपल वन करना है तो वन कर दीजिए ये अपॉन में, यहाँ पर इसके अपॉन में वन है तो वन, यहाँ पर x। अब ये x और ये x cut हो जाएगा हमारा। ओके, अब x का हमारे पास कितना हुआ थ्री पावर, उसको ये वन और ये वन कट कर दो, या तो वन की कोई वैल्यू नहीं होती मल्टीप्लिकेशन में, उसको किसी से भी मल्टीपल करो तो वन ही रहेगा। तो यहाँ पर हमारा क्या बचा, x का one plus one plus one three power, तो इस तरह से हमें आंसर मिलेगा एक्स का थ्री पावर। उसी तरह से इसको अगर हम सोल्व करते हैं, ओके, नेक्स्ट स्टेप जो है वो, तो यहाँ पर वन, इसके अपॉन में भी कुछ नहीं है तो हम वन कर सकते हैं, वन इंटू एक्स, यहाँ पर एक्स का फोर पावर है तो एक्स फोर टाइम्स करेंगे और इसके अपॉन में कुछ नहीं है तो वन, ये एक एक्स कट, ये एक एक्स कट, तो हमारे पास वन के अपॉन में क्या रहा, एक्स का थ्री पावर, तीन टाइम्स एक्स है तो एक्स का थ्री पावर ये हो गया। उसी तरह से यहाँ पर ऊपर वन है तो वन तो वही रहेगा और एक्स का फोर पावर देन एक्स का वन पावर वो हमारा प्लस होगा, तो यहाँ पर हमें मिलेगा एक्स का फोर पावर। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आंसर। ओके, तो इस तरह से जो है वो आपको आंसर सोल्व करने हैं। अगर आप चाहो तो इसके जो आंसर है वो आप रफ में पहले फाइंड कर लो मल्टीप्लिकेशन करके इन सब के, देन यहाँ पर आप लिख सकते हो। ओके, तो बस आज के लिए हम इतना ही करेंगे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन तक। बाकी के जो क्वेश्चन है वो हम नेक्स्ट वीडियोस में करेंगे। तो अब आप लोग होमवर्क नोट कर लीजिए। तो आज का आपका होमवर्क है एक्सरसाइज 6D, जिसमें आपको करना है question number two, five, six, seven, eleven, twelve, thirteen and sixteen. Okay, और फिर भी अगर आपको कुछ डाउट है, कुछ भी क्वेश्चन समझ में नहीं आता है तो आप मुझे कॉल करके पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही। Have a good day, stay home, stay safe, thank you.